दोस्तों, Business के बारे में अब तक हमने कई सारी वीडियोस बनाई है, उनमें ज़्यादातर कमेंट्स आते थे कि भैया हम ग्रामीण क्षेत्र में रहते हैं, कुछ ऐसे बिजनेस आइडियाज़ बताइए जो कि हम गांव से शुरू कर सके, क्योंकि किसी न किसी मजबूरी की वजह से हम अपने गांव को नहीं छोड़ सकते। तो दोस्तों, अगर आप एक ऐसे इंसान हो जो कि ग्रामीण क्षेत्र में रहता है, चाहे वो भारत के किसी भी कोने से हो, तो आज की ये वीडियो आपके लिए गोल्डन वीडियो है, क्योंकि आज की हमारी इस वीडियो में हमने पूरी रिसर्च करके Top 10 Business Ideas को ढूंढा है जो कि गांवों के क्षेत्र में बहुत ही जल्दी ऊंचाई पे जा सकते हैं, बहुत ही कम समय में बहुत ज़्यादा प्रॉफिट बनाकर दे सकते हैं। तो यदि आप सच में एक बिजनेसमैन बनना चाहते हैं और अपने ग्रामीण क्षेत्र में ही Business करना चाहते हैं तो चलिए वीडियो को शुरुआत करते हैं। दोस्तों, हमने इस वीडियो में पूरे दस बिजनेस आइडियाज़ बताए हैं। हो सकता है कुछ बिजनेस आइडियाज़ आपको पसंद ना आए, लेकिन कोई ना कोई बिजनेस आइडिया ऐसा होगा जो कि केवल आपके लिए बना है, इसलिए किसी भी बिजनेस आइडिया को स्किप मत कीजिएगा। नंबर टेन, कंप्यूटर शिक्षा केंद्र। दोस्तों, अगर आप एक ऐसे गांव में रहते हैं जहां एक भी कंप्यूटर शिक्षा केंद्र नहीं है, या फिर आपके गांव में जो भी कंप्यूटर शिक्षा केंद्र है वो अपने कोर्स की काफी ज्यादा फीस लेते हैं, तो ऐसे में आपके लिए कंप्यूटर शिक्षा केंद्र खोलना सबसे बेस्ट ऑप्शन होगा। कंप्यूटर शिक्षा केंद्र खोलने के लिए आपके पास कम से कम तीन कंप्यूटर, एक प्रिंटर और इंटरनेट कनेक्शन होना जरूरी है। इसके अलावा कंप्यूटर शिक्षा केंद्र खोलने के लिए कम से कम दस बाई दस का कमरा होना चाहिए। लेकिन इन सब के अलावा सबसे जरूरी है आपका कंप्यूटर शिक्षा केंद्र खोलने का रजिस्ट्रेशन करवाना। इसके अलावा अगर आप ये सोच रहे हैं कि आपको तो कंप्यूटर टीचिंग की कोई भी नॉलेज नहीं है, तो दोस्तों इसकी भी कोई टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। इसके लिए आप टीचर्स हायर कर सकते हैं। वही अगर आपको ऐसा लग रहा है कि कोई भी कंप्यूटर सेंटर पर क्यों ही आएगा, तो आपको याद दिला दूं दोस्तों, ज्यादातर लोग कंप्यूटर इसलिए सीखते हैं ताकि वे इसका सर्टिफिकेट हासिल कर सके जो कि आप उन्हें प्रोवाइड करवाने वाले हो। इसके अलावा बहुत सी सरकारी नौकरियों में भी कंप्यूटर टाइपिंग की डिमांड होती है। ऐसे में गांव में रहकर ऑनलाइन तैयारी करने वाला स्टूडेंट कंप्यूटर टाइपिंग प्रैक्टिस के लिए शहर जाने के बजाय आपके कंप्यूटर शिक्षा केंद्र पे आएगा। और साथ ही साथ दोस्तों, ये एक ऐसा काम है जिससे कि आपके गांव के लोगों के लिए काफी ज्यादा सुविधा हो जाएगी। अगर आप इस Business में इंटरेस्टेड है तो आप इस Business को स्टार्ट कर सकते हैं, वरना चलिए आगे बढ़ते हैं। नंबर नाइन, जंक डीलर यानी कबाड़ी। दोस्तों, कबाड़ी का नाम सुनकर आपको थोड़ा सा अजीब लग रहा होगा, लेकिन दोस्तों कबाड़ी का Business एक ऐसा इकलौता Business है जिसके बारे में ज्यादातर लोगों का ध्यान नहीं जाता, इसलिए आज भी इस Business में कंपटीशन काफी कम है। लेकिन इस Business की इससे भी अच्छी बात यह है कि इस Business में काफी हद तक रिस्क फ्री होता है, यानी कि लॉस होने के चांसेस बहुत कम होते हैं। वही बात जब प्रॉफिट की आती है तो इस Business के जरिए आप आराम से 40 टू 50 परसेंट का प्रॉफिट कमा सकते हैं। दोस्तों, छोटे स्तर पर कबाड़ी का Business शुरू करने के लिए आपको मात्र पचास हजार रुपए या फिर एक लाख रुपए की जरूरत पड़ेगी। और सबसे मेन चीज, आपको कोई कबाड़ी वाला नहीं बनना है, आपको खुद घूम घूम कर कबाड़ इकट्ठा नहीं करना है, बल्कि आपके एरिया के सारे कबाड़ी को अपने लिए हायर करना है। आपको अपने Business के लिए एक जगह देखनी है और वहाँ पे उन कबाड़ को इकट्ठा करके अपनी कुछ लेबर लगाकर उस कबाड़ की वहाँ पे छटनी करवानी है।
एक बार अगर आपने इस व्यवस्था को बिठा लिया तो यकीन मानिए दोस्तों, इस बिजनेस में काफी अच्छा प्रॉफिट है और काफी अच्छा पैसा है। बेसिकली ठेले वाले लोगों के घर जाकर कबाड़ खरीदकर आपके पास लाएंगे और आप उन्हें उसके कबाड़ के पैसे दोगे और फिर आप उस कबाड़ को अपने एरिया के रिसाइकिल सेंटर में बेचकर अच्छा खासा मुनाफा कमा पाएंगे। अगर आपको ये बिजनेस पसंद है तो आप इसे ट्राई कर सकते हैं, वरना चलिए दोस्तों अब चलते हैं हम अपने अगले business idea number eight, sound service. दोस्तों साउंड सर्विस का बिजनेस सुनने में भले ही काफी छोटा लग रहा है, लेकिन इस बिजनेस में पैसा बहुत है, क्योंकि आज के टाइम में गांव के लोग अपने घर पे होने वाले हर एक छोटे-छोटे फंक्शन में साउंड सिस्टम लगवाते हैं। आज गांव के लोग अपने घर की शादियों के अलावा अपने बच्चों के बर्थडेज और छोटी-छोटी पार्टीज में भी साउंड सर्विस लगवाना पसंद करते हैं। इसके साथ ही गांव में हर महीने कोई ना कोई रिलीजियस प्रोग्राम जैसे कीर्तन, जागरण, कथा वाचन या फिर सत्संग चलता ही रहता है। अगर आप ग्रामीण क्षेत्र में रहते हो तो इसके बारे में तो आपको अच्छे से पता ही होगा, लेकिन दोस्तों इतना जानने के बाद भी अगर आपको ऐसा लग रहा है कि त्योहारों और शादियों में साउंड सर्विस लगाकर आप साल भर में कितना ही कमा लेंगे, तो आपकी जानकारी के लिए दोस्तों मैं आपको बता दूं कि एक साउंड सर्विस वाला काफी अच्छे खासे पैसे कमाता है। इसलिए आप इस बात को लेकर तो बिल्कुल बेफिक्र हो जाइए कि साउंड सर्विस के बिजनेस की डिमांड पूरे साल में होगी या नहीं होगी। अगर आप छोटे लेवल से साउंड सर्विस का बिजनेस शुरू करना चाहते हैं तो दोस्तों ये बिजनेस पचास हजार से एक लाख रुपए में शुरू किया जा सकता है। उसके बाद तो आप जितना पैसा लगाओ उतना ही कम है। लेकिन इसकी खास बात यह भी है कि आपके पास जितनी ज्यादा सर्विसेज होगी आपके चार्जेस भी उतने ज्यादा बढ़ जाएंगे, आप उतने ही ज्यादा पैसे कमाने लगोगे। अगर आपको ये बिजनेस पसंद आया तो आप इसे कर सकते हैं, वरना चलिए दोस्तों बढ़ते हैं हम अपने अगले बिजनेस आइडिया की ओर। Number seven, Indian snacks. दोस्तों इंडियन स्नैक्स का बिजनेस इकलौता एक ऐसा बिजनेस है कि यहाँ भी कस्टमर्स की लाइन लग जाएगी। और ये बात मैं इतने कॉन्फिडेंस के साथ इसलिए कह रहा हूँ दोस्तों क्योंकि मेरे यहाँ ऑलरेडी गांव में इतनी सारी चीजें होती है और मैंने इन चीजों को बहुत करीब से देखा है और ऑब्जर्व किया है। और हमारे देश में खाने पीने की चीजें कितनी ज्यादा बिकती है इस बात को आप अच्छे से जानते हो। लोग जैसे ही किसी भी दुकान पर समोसा कचौड़ी बनते हुए देखते हैं तो उनके मुंह में पानी आने लगता है। और इस कंडीशन में अगर आपकी दुकान काफी अच्छी है और क्वालिटी का ध्यान रखती है तो दोस्तों आपकी दुकान बाकी दुकानों से काफी जल्दी आगे निकल जाएगी। अगर आपको ये बिजनेस आइडिया पसंद आया तो आप इस बिजनेस को कर सकते हैं, वरना चलिए दोस्तों अब बढ़ते हैं हम अपने अगले बिजनेस आइडिया की तरफ। Number six, common service centre. दोस्तों अगर आप एक ऐसे गांव में रहते हैं जहां अभी तक कॉमन सर्विस सेंटर यानी सीएससी नहीं खुला है तो यह आपके लिए बहुत ही सुनहरा मौका है। कॉमन सर्विस सेंटर खोलकर आप महीने के 20 से तीस हजार रुपए आराम से कमा सकते हैं। कॉमन सर्विस सेंटर भारत सरकार की एक महत्वपूर्ण योजना है जिसका उद्देश्य ग्रामीण और दूरदराज के क्षेत्रों में डिजिटल सेवाओं को पहुंचाना है। बेसिकली अगर आप सीएससी खोलते हैं तो आपको अपने सीएससी के जरिए लोगों को आधार सेवाएं, राशन कार्ड सेवाएं, पासपोर्ट आवेदन, बैंकिंग सेवाएं, बिजली बिल भुगतान, पेंशन योजनाएं और स्वास्थ्य बीमा और अन्य सेवाएं देनी होगी। लेकिन अगर आपके गांव में पहले से कोई कॉमन सर्विस सेंटर खुले हुए हैं तो आप चॉइस सेंटर भी खोल सकते हैं। चॉइस सेंटर एक ऐसा केंद्र होता है जो कि होता तो गैर सरकारी है, लेकिन इसका काम भी सीएससी जैसा ही होता है। चॉइस सेंटर में भी वही सर्विस देनी होती है जो कि सीएससी में दी जाती है।
सीएससी या चॉइस सेंटर खोलने के लिए आपके पास एक कंप्यूटर, एक प्रिंटर और इंटरनेट कनेक्शन होना बहुत ही ज़्यादा जरूरी है। इसके लिए आप लगभग 50 से साठ हजार रुपए में इस Business को स्टार्ट कर सकते हैं। अगर आपको ये Business पसंद है तो आप इस Business को जरूर से कर सकते हैं, वरना चलिए दोस्तों बढ़ते हैं हम अपने अगले बिजनेस आइडिया की तरफ। नंबर फाइव, आटा चक्की एवं मसाला मिल। दोस्तों आटा चक्की एवं मसाला मिल एक ऐसा शानदार Business है जहां आपको सिर्फ एक बार पैसे इन्वेस्ट करने होंगे, लेकिन इससे आप हर रोज मोटी कमाई कर पाएंगे। अब जिन लोगों को आटा चक्की एवं मसाला मिल के बारे में ज्यादा जानकारी नहीं है तो उनकी जानकारी के लिए बता दूं कि एक सर्विस Business है, यानी लोग आपके पास गेहूं, बाजरा, जौ, चना, चावल और खड़े मसालों वगैरह को और भी कई सारी चीजों को पिसवाने के लिए लेकर आते हैं, जिसके बदले में आप चार्ज करते हैं। आज मल्टीपर्पज आटा चक्की मार्केट में आ चुकी है, जिसे खरीदकर आप मात्र पचास हजार से एक लाख रुपए में अपना ये Business शुरू कर सकते हैं। और इस Business की खास बात यह है दोस्तों कि अगर आप खुद इस Business को नहीं करना चाहते तो आप इस पैसे को इन्वेस्ट करके किसी और बंदे को मंथली सैलरी पर रखकर इस Business को करवा सकते हैं। नंबर फोर, काउ डंग प्रोडक्ट्स। दोस्तों जिसे आप आज तक वेस्ट मटेरियल समझ रहे थे उससे आप लाखों रुपए कमा सकते हैं। गौशाला में गाय का गोबर बेहद ही कम कीमत पर खरीदकर आप इसे अलग-अलग तरीके से यूज कर सकते हैं। और यदि आप ग्रामीण क्षेत्रों में रहते हैं और आपके क्षेत्र में गायों को रखा जाता है तो आप उनके गोबर को बहुत ही कम कीमत में खरीदकर उसके कई सारे प्रोडक्ट तैयार कर सकते हैं, जैसे गोबर के उपले, गोबर से बने ईंट, गोबर से बनी धूप, अगरबत्ती और गो आधारित पेंट जैसी कई सारी चीजें बना सकते हैं। और आज के टाइम में अगर आप अमेज़न पे भी सर्च करेंगे तो गोबर के उपले अमेज़न पर भी अवेलेबल है, जिसे कि कई सारे लोग खरीदकर अपने घरों में यूज करते हैं। इको फ्रेंडली होने के कारण आज ऑफलाइन और ऑनलाइन मार्केट में इस प्रोडक्ट की काफी ज्यादा डिमांड है। जैसे आज मार्केट में मिलने वाला गो आधारित सफेद पेंट तीन सौ पिचहत्तर रुपए पर लीटर के हिसाब से मिलता है। गो आधारित पेंट सफेद पेंट बनाने के लिए सबसे पहले सूखे गोबर को बारीक पाउडर में पीसकर चूने के साथ वन रेशो वन में मिलाना है। फिर सफेद रंग के लिए इसे टाइटेनियम डाइऑक्साइड पिगमेंट में मिलाएं। इसके बाद इसमें फेविकोल और तारपीन का तेल डालें, जो कि पेंट को टिकाऊ और चमकदार बनाता है। सभी सामग्रियों को अच्छी तरह से मिलाकर छलनी से छान लें और बस आपका पेंट बनकर तैयार हो चुका है। दोस्तों आप अपनी सुविधा और बजट के हिसाब से गाय का गोबर का यूज करते हुए इसे मार्केट में ऑफलाइन या फिर ऑनलाइन बेचकर अच्छा खासा प्रॉफिट कमा सकते हैं। और ये एक ऐसा Business है दोस्तों जिसे कि मैंने आज तक जितना देखा ग्रामीण क्षेत्रों में बहुत ही कम किया जाता है और जो भी कुछ लोग करते हैं वो अच्छा खासा पैसा कमाते हैं। नंबर थ्री, टेलर। दोस्तों चाहे गांव हो या शहर, आज के समय में टेलर की डिमांड काफी ज्यादा बढ़ गई है। दोस्तों एक टाइम ऐसा आया था जबकि सिलाई का Business काफी ज्यादा लॉस में जाने लगा था। कोई भी इंसान सिले हुए कपड़े पहनना पसंद नहीं करता था, लेकिन वापस ट्रेंड के साथ साथ आज के टाइम में लोगों को अपने लिए डिजाइनदार कपड़े सिलवाना पसंद है। और ये एक ऐसा Business है जिसमें यदि एक बार ग्राहक बंद जाए तो फिर आप धीरे धीरे करके लाखों रुपए भी महीने के कमा सकते हैं।
Number two, goat bank. दोस्तों गोट बैंक का Business शुरू करने के लिए आपको सबसे पहले कुछ बकरियां खरीदनी होगी और फिर आप इन सभी बकरियों को उन गरीब लोगों को दे देंगे जो बकरी पालन करके अपनी जीविका को चलाते हैं, लेकिन किसी वजह से उनके पास बकरी खरीदने के पैसे नहीं है। आप एक तरह से उनकी हेल्प कर रहे हो। अब आप सोचोगे कि भाई उनको बकरी देकर हमें क्या फायदा होगा, ये Business कैसा हुआ? तो आगे सुनिए दोस्तों, आज के टाइम में इस Business को काफी सारे लोग करते हैं और इससे लाखों रुपए महीने के कमाते हैं। दोस्तों आपके गोट बैंक का Business कुछ इस तरह से काम करेगा कि जब आप किसी गरीब इंसान को बकरी देंगे तो आप इसके बदले में उससे मात्र बारह सौ रुपए लेंगे, लेकिन साथ ही में आप उस व्यक्ति से एग्रीमेंट करेंगे कि आने वाले दो साल में वो आपको चार बकरियां देगा। क्योंकि दोस्तों एक एवरेज बकरी छह महीने में एक बार बच्चे देती है, जो कि दो से तीन बच्चे देती है, और किसान के लिए आपको चार बच्चे देना कोई बड़ी बात नहीं है। और जब आपको एक बकरी के बदले साल की चार बकरियां मिलेगी और इसी तरह से आपको एक दस हजार की बकरी के बदले चार बकरियां मिलेगी, और यदि आप इस तरह से एक इंसान को नहीं बल्कि दस लोगों को भी बकरियां दे देते हैं तो दोस्तों आपको एक साल में चालीस बकरियां मिलेगी, जिनकी कीमत का अंदाजा आप खुद लगाकर देखिए। और ये एक ऐसा Business है दोस्तों जिसे बहुत कम लोग करते हैं। Number one, vermi compost. दोस्तों केचुआ खाद का Business सुनने में भले ही आकर्षक ना लगे, लेकिन जब आप इससे होने वाली कमाई के बारे में सुनेंगे तो आपके होश उड़ जाएंगे, क्योंकि केचुआ खाद का Business में सिर्फ केचुआ खाद नहीं है बल्कि केचुए भी बिकते हैं। दोस्तों केचुआ खाद बनाने की प्रक्रिया में सबसे पहले आपको जमीन पे पॉलीथीन बिछानी होगी, क्योंकि अगर आप बिना पॉलीथीन बिछाए केचुओं को सीधे जमीन पे छोड़ देते हैं तो केचुए जमीन के अंदर चले जाएंगे। दोस्तों केचुआ खाद बनाने के लिए कम से कम एक ट्रॉली गोबर यानी कि 30 क्विंटल गोबर की जरूरत पड़ेगी। इस एक ट्रॉली गोबर से 4 फीट चौड़ी और 24 फीट लंबी तीन बेड बनाई जा सकती है, जिससे कि अंत में आपको 15 क्विंटल केचुओं का खाद तैयार मिलेगा, जिसे आप लगभग नब्बे हजार रुपए में बेच पाएंगे। अब आप प्रॉफिट खुद देख सकते हैं दोस्तों। तो दोस्तों ये थे कुछ ऐसे बिजनेस आइडियाज जिन्हें आप ग्रामीण क्षेत्र में शुरू कर सकते हैं। आपको इन 10 बिजनेस आइडियाज में से सबसे बेस्ट कौन सा लगा कमेंट करके जरूर बताना। और यदि आज की हमारी ये वीडियो आपको पसंद आई तो वीडियो को लाइक करना, क्योंकि आपके एक लाइक से हमें और वीडियोस बनाने का मोटिवेशन मिलता है। और हमारे साथ हमेशा ऐसे ही जुड़े रहने के लिए आप हमारे चैनल Theyogi को सब्सक्राइब कर लीजिए। जल्दी मिलेंगे अगले वीडियो में।